हेलो बच्चों, स्टार्ट करते हैं आज lecture number three, excretory product and their elimination. Topic है urine formation. अगर urine formation की बात करें तो urine formation इन्वॉल्व करता है मेनली तीन प्रोसेस को, ठीक है। Urine formation में मेनली हमारे कितने प्रोसेस होते हैं? तीन प्रोसेस होते हैं। पहला होता है फिल्ट्रेशन, दूसरा होता है रीएब्जॉर्प्शन और तीसरा क्या होता है सिक्रेशन। और इन्हीं तीन प्रोसेस के थ्रू हमारी यूरिन का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। यानी इन्हीं तीन प्रोसेस के थ्रू क्या होगा, हमारा यूरिन बनेगा। तो आइए देखें एक एक करके। सबसे पहले बात करते हैं फिल्ट्रेशन। फिल्ट्रेशन या इसी को हम कहते हैं ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन, ठीक है। इसे नॉर्मली फिल्ट्रेशन कह दो या इसे हम क्या कहेंगे, ग्लोमेरुलस, ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन, ठीक है, ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन। या इसी को हम कहते हैं अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, या इसी को और हम किस नाम से जानते हैं, अल्ट्रा, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, ठीक है। इसी को हम और किस नाम से जानते हैं, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो आइए एक एक करके देखें। कह रहा होता क्या है कि जो हमारा नेफ्रॉन होता है, ठीक है, ये तीनों प्रोसेस जो है ये हमारे नेफ्रॉन के अलग अलग पार्ट्स से होगा, ठीक है। ये जो फिल्ट्रेशन है, रीएब्जॉर्प्शन है, सिक्रीशन है, ये हमारे जो नेफ्रॉन होंगे, नेफ्रॉन के अलग अलग पार्ट में ये सारे प्रोसेस होते हैं। तो कह रहे हैं कि <clears throat> जो हमारा नेफ्रॉन होता है, ठीक है, नेफ्रॉन का मान लो ये रीनल ट्यूब्यूल है। रीनल ट्यूब्यूल की स्टार्टिंग कहाँ से होती है, double walled, double walled cup like structure से होती है, जिसे हम क्या कहते हैं, बोमेन कैप्सूल कहते हैं। तो ये हमारा क्या हो गया, बोमेन कैप्सूल। बोमेन कैप्सूल के बाद ये क्या होता है, हाईली कॉइल्ड पोर्शन होता है, और इस हाईली कॉइल्ड पोर्शन को हम क्या बोलते हैं, पीसीटी। क्या बोलते हैं, पीसीटी। इसके बाद हमारा क्या होता है, हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर मिलता है, और इस हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, हेनले लूप, जिसमें दो लिम्ब होती है, एक डिसेंडिंग होती है और एक क्या होती है, असेंडिंग। और ये असेंडिंग लिम्ब जो होती है ये फिर जाके क्या होती है, हाईली कॉइल्ड हो जाती है, और इस हाईली कॉइल्ड वाले को हम क्या बोलते हैं, डीसीटी। क्या बोलते हैं, डीसीटी, यानी डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। और ये जो डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल है ये एक स्ट्रेट ट्यूब के अंदर जाके क्या होती है, ओपन हो जाती है, और इस स्ट्रेट ट्यूब, इस स्ट्रेट ट्यूब को हम क्या बोलते हैं, कलेक्टिंग डक्ट। क्या बोलते हैं, कलेक्टिंग डक्ट। अब कह रहा होता क्या है कि जो हमारा, जो हमारा अफरेंट आर्टियोल है, ठीक है, कह रहा है ये क्या है, एक पाइप आती है और इस पाइप को हम क्या बोलते हैं, अफरेंट आर्टियोल बोलते हैं। कह रही है अफरेंट आर्टियोल जब बोमेन कैप्सूल के पास आता है, ठीक है, जब बोमेन कैप्सूल के पास आता है तो ये क्या होता है, पतली पतली आर्टरी में क्या होता है, टूट जाता है, यानी टफ्ट ऑफ कैपिलरी बना लेता है। और ये जो टफ्ट ऑफ कैपिलरी बनती है इसे हम क्या बोलते हैं, ग्लैमरुलस। क्या बोलते हैं, ग्लैमरुलस। और फिर यहाँ से क्या होगा, एक पतली सी पाइप, एक पतली सी पाइप क्या होगी, यहाँ से निकल जाएगी। और ये जो पतली सी पाइप निकल रही इसे हम क्या बोलते हैं, इफरेंट आर्टियोल। क्या बोला जाता है, इफरेंट आर्टियोल। तो कह रहा होता क्या है कि ग्लैमरुलस के पास ब्लड लेके कौन आता है, हमारा अफरेंट आर्टियोल, और ग्लैमरुलस से ब्लड को दूर कौन लेके जा रहा है, हमारा एफरेंट आर्टियोल। तो ये जो अफरेंट आर्टियोल होता है ना, ये हमारा क्या होता है, थोड़ा चौड़ा होता है। अफरेंट आर्टियोल कैसा होता है, चौड़ा होता है, जबकि इफरेंट आर्टियोल हमारा कैसा होता है, पतला होता है। तो अब यहाँ से ब्लड क्या है, ब्लड क्या है, ज़्यादा आ रहा होगा, यानी तेज़ी के साथ आ रहा होगा, और यहाँ से ब्लड जो निकल रहा है वो क्या है, कम निकल रहा है। इसका मतलब यहाँ से जो ब्लड आएगा वो यहाँ पे क्या करेगा, प्रेशर क्रिएट करेगा। यहाँ पे क्या करेगा, प्रेशर क्रिएट करेगा। और ये प्रेशर कहाँ पे क्रिएट हो रहा है, ग्लैमरुलस के अंदर क्रिएट हो रहा है, इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं, ग्लैमरुलर, आ, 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 ग्लैमरुलस ब्लड प्रेशर, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, ग्लैमरुलस ब्लड प्रेशर क्रिएट होगा, और इसी ग्लैमरुलस ब्लड प्रेशर की वजह से यहाँ पे क्या होगा, ब्लड हमारा फिल्टर होता है, ठीक है। इसीलिए इस फिल्ट्रेशन को हम क्या कहते हैं, ग्लैमरुलस फिल्ट्रेशन कहते हैं। क्या बोला जाता है, ग्लैमरुलस फिल्ट्रेशन। यानी ग्लैमरुलस फिल्ट्रेशन जो होता है वो किसकी वजह से होता है, ग्लैमरुलस ब्लड प्रेशर की वजह से होता है, ठीक है। किसकी वजह से होता है, ग्लैमरुलस ब्लड प्रेशर की वजह से होता है। अब कह रहा है कि यहाँ पे जो हमारा ब्लड फिल्टर होता है, यहाँ पे टोटल थ्री लेयर, कितनी लेयर होती है, तीन लेयर होती है। यानी यहाँ पे जो फिल्ट्रेशन होगा वो कितनी लेयर से होंगी तुम्हारी, तीन लेयर से होंगे, ठीक है। आइए देखें यहाँ पे जो फिल्ट्रेशन होगा कितनी लेयर से होगा, तीन, ठीक है। ये हमारा क्या है, ग्लैमरुलस है, ठीक है। तो मैं एक छोटा सा ग्लैमरुलस का एक छोटा सा पार्ट बना ले रहा हूँ, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, बोमेन कैप्सूल, ये हमारी क्या हो गई, बोमेन कैप्सूल, ठीक है। ये हमारी क्या हो गई, बोमेन कैप्सूल है। अब कह रहा है ये हमारा क्या है, एक छोटा सा पार्ट है किसका, ग्लैमरुलस का, ठीक है। टफ्ट ऑफ कैपिलरी होगी और उसी का एक छोटा सा पार्ट मैंने बना दिया, ये हमारा क्या है, ग्लैमरुलस। तो यहाँ से ब्लड, यहाँ से ब्लड क्या है, आ रहा है, और यहाँ से ब्लड क्या है, जा रहा है, और यहाँ से ब्लड क्या है, तेजी के साथ आ रहा है, और यहाँ से ब्लड क्या है, धीमे जा रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या बन रहा है, ब्लड, यहाँ पे क्या बन रहा है, प्रेशर बन रहा है, जिसे हमने क्या कहा, ग्लैमरुलस, ग्लैमरुलस ब्लड प्रेशर। अब कह रहे हैं यहाँ पे जब ब्लड, ब्लड प्रेशर बनेगा तो इसकी वजह से, इसकी वजह से ब्लड यहाँ पे क्या होगा, फिल्टर होना स्टार्ट हो जाएगा। तो कह रहा है फिल्टर होता है तो कितनी लेयर को क्रॉस करता है, तीन लेयर को। पहली तो इस वाली लेयर को क्रॉस करेगा, पहले क्या करेगा, ब्लड इस वाले लेयर को क्रॉस करेगा। तो ये वाली जो लेयर है इसे हम कहते हैं इंडोथिलियम, क्या बोला जाता है, endothelium of glomerulus blood vessel. इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलेंगे endothelium, endothelium of glomerulus, glomerulus blood vessel, ठीक है, ग्लोमेरुलस ब्लड वेसल। अब कह रहा है उसके बाद इसे क्या करना पड़ेगा, इस बोमेन कैप्सूल की लेयर को क्रॉस करना पड़ेगा। तो ये बोमेन कैप्सूल की जो लेयर होती है ना, ये जो बोमेन कैप्सूल की लेयर होती है, इसे हम बोलते हैं ईपीथिलियम। क्या बोलते हैं, इस लेयर को क्या बोला जाता है, ईपीथिलियम, ईपी Epithelium of Bowman capsule, ठीक है, एपिथेलियम ऑफ बोमेन कैप्सूल। और इन दोनों के बीच, इन दोनों के बीच में एक और मेम्ब्रेन होती है, इन दोनों के बीच में एक और लेयर होती है, और इस लेयर को हम बोलते हैं, इस लेयर को हम बोलते हैं बेसमेंट मेम्ब्रेन। क्या बोलते हैं? बेसमेंट मेम्ब्रेन। यानी कि जब हमारा ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन होता है तो कितनी लेयर को क्रॉस करना पड़ता है? तीन। पहला क्या होगा? Endothelium of, endothelium of, uh, glomerulus blood vessel. दूसरा क्या होगा? एपिथेलियम ऑफ बोमेन कैप्सूल। और तीसरा जो होगा वो क्या होगा? इन दोनों के बीच में लेयर होगी जिसे हम क्या कहेंगे? बेसमेंट मेम्ब्रेन कहेंगे। क्या कहेंगे? Basement membrane. अब कह रहा होता क्या है कि जो ये हमारी बोमेन कैप्सूल है, ये जो हमारे बोमेन कैप्सूल की जो एपिथेलियम होती है, एपिथेलियम सेल को, ये जो एपिथेलियम है इसकी जो सेल होगी, इसकी जो सेल होगी, इसकी सेल को हम कहते हैं पोडोसाइट। क्या कहते हैं? पोडोसाइट। इसकी सेल को क्या बोला जाता है? पोडोसाइट बोला जाता है। तो ये जो पोडोसाइट सेल होती है ना, इनका अरेंजमेंट जो होता है, इनका अरेंजमेंट जो होता है वो इंट्रिकेट मैनर में होता है। कैसे होता है? इंट्रिकेट मैनर में होता है, यानी उल्टा सीधा अरेंजमेंट होता है, जिसकी वजह से इनकी सेल के बीच क्या होते हैं? माइन्यूट पोर पाए जाते हैं। इनकी सेल के बीच क्या होते हैं? माइन्यूट, माइन्यूट, माइन्यूट क्या होते हैं? पोर पाए जाते हैं। और इस माइन्यूट पोर को हम क्या कहते हैं? फिल्ट्रेशन पोर या स्लिट पोर। ठीक है, यहाँ पे क्या माइन्यूट पोर होंगे और इस माइन्यूट पोर को हम क्या कहेंगे? फिल्ट्रेशन पोर या स्लिट पोर कहेंगे। और इसी के थ्रू क्या होंगी? चीज़ें फिल्टर होंगी। इसी के थ्रू चीज़ें क्या होती हैं? फिल्टर होती हैं। अब कह रहे हैं कि जब यहाँ से चीज़ें तुम्हारी फिल्टर कर रही होंगी तो <clears throat> जो चीज़ फिल्टर हो गए बोमेन कैप्सूल के अंदर आ जाती है। ठीक है, जो, जो चीज़ें तुम्हारी फिल्टर होकर बोमेन कैप्सूल के अंदर आ जाती है, इसे हम क्या बोलते हैं? फिल्ट्रेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फिल्ट्रेट। तो कह रहे हैं ये जो यहाँ पर जो चीज़ें फिल्टर होती है ना, उसका जो कंपोजिशन होगा वो कैसा होगा? प्लाज्मा जैसा होगा। कैसा होगा? प्लाज्मा। ठीक है, यहाँ पर जो चीज़ें फिल्टर हुई हैं वो तुम्हारे कै-, उसका कंपोजिशन कैसा होगा? Plasma, except the protein. Protein को छोड़ के, क्योंकि प्रोटीन की साइज क्या होती है? थोड़ा बड़ी होती है, जिसकी वजह से वो स्लिट पोर से क्रॉस नहीं कर पाता, इसलिए प्रोटीन क्या होंगे तुम्हारी यहीं पे छूट जाएंगी। प्रोटीन क्या होंगे तुम्हारी यहीं पे छूट जाती है, और बाकी जो पार्ट होता है वो क्या होता है? फिल्टर होकर बोमेन कैप्सूल के अंदर चला जाता है। ठीक है, बाकी चीज़ें क्या होता है? बोमेन कैप्सूल के अंदर चला जाता है। इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं? अल्ट्रा फिल्ट्रेशन कहते हैं, क्योंकि यहाँ जो फिल्ट्रेशन हो रहा है बहुत ही अच्छी तरीके से हो रहा है। ठीक है, इसलिए हम इसे क्या कहते हैं? अल्ट्रा फिल्ट्रेशन कहते हैं। अब कह रहा है कि यहाँ पे जो हमारा फिल्टर हो रहा है, ठीक है, जो हमारा फिल्टर हो रहा है, दोनों किडनी की बात करें तो दोनों किडनी एक मिनट में कितने ब्लड को फिल्टर करती हैं? तो ये अमाउंट होता है ग्यारह सौ से बारह सौ एम एल। ठीक है, यानी जो हमारे दोनों किडनी होती है, दोनों किडनी, दो, दोनों किडनी मिलकर ये जो फिल्टर कर रही हैं, ये कितना फिल्टर करती हैं? ग्यारह सौ से बारह सौ एम एल ब्लड को फिल्टर करती हैं। ठीक है, जो हमारे कार्डियक आउटपुट का लगभग कितना होता है? वन फिफ्थ पार्ट है। ठीक है, हमारे कार्डियक आउटपुट का ये कितना है? लगभग वन फिफ्थ पार्ट होता है। ठीक है, यानी कि <clears throat> अगर हम Glomerulus filtration की बात करें तो ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन, जो हमारा ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन है, दोनों किडनी मिलके एक मिनट में कितना करते हैं, 1100 से 1200 एम एल ब्लड करती हैं, जो हमारा टोटल कार्डियक आउटपुट का कितना होता है, 1/5 होता है। अब इसके बाद जब ये इतने ब्लड को फिल्टर करती हैं तो जो चीज़ें इस साइड बोमेन कैप्सूल के अंदर आ जाती हैं उसे हमने नाम क्या दे दिया, फिल्ट्रेट, ठीक है, उसे नाम क्या दिया, फिल्ट्रेट। तो इतने ब्लड को फिल्टर करने पे जो फिल्ट्रेट तैयार होता है वो होता है 125 एम एल। कितना होता है, 125 एम एल होता है। और इसे हम बोलते हैं glomerulus filtration rate, ठीक है, इसे हम क्या बोलते हैं, glomerulus filtration rate. यानी glomerulus filtration rate हमारा कितना होता है, 125 एम एल होता है, ठीक है, यानी GFR। ये जो इस साइड फिल्टर होके आ गया है, जो इस साइड ये फिल्टर होके आ गया है, इस फिल्टर को हम क्या बोलते हैं, फिल्ट्रेट। क्या बोला जाता है, फिल्ट्रेट। और एक मिनट में जितना फिल्ट्रेट तैयार होगा उसे हम क्या बोलेंगे, glomerulus filtration rate कहेंगे। और ये एक हेल्दी बंदे का glomerulus filtration rate कितना होता है, 125 एम एल होता है। कितना होता है, यानी <laughs> दोनों किडनी मिलके एक मिनट में कितना glomerulus filtration rate यानी कि, अ, कितना फिल्ट्रेट तैयार करती हैं, 125 एम एल फिल्ट्रेट को क्या करती हैं, तैयार करती हैं, ठीक है। कह रहा है कि अगर मान लो किसी रीजन से ये हमारा glomerulus filtration rate कम हो जाए, ठीक है, अगर किसी वजह से हमारा ये glomerulus filtration rate कम हो जाए, यानी एक मिनट में 125 एम एल जो तैयार हो रहा है, ये एक किडनी तैयार कर रही है, दोनों याद रखना दोनों किडनी तैयार कर रही है, ठीक है। तो ये दोनों किडनी जो हमारा 125 एम एल तैयार कर रही हैं, अगर 125 की जगह ये तुम्हारा 90 एम एल तैयार करने लगे, 80 एम एल तैयार करें, यानी कि 125 एम एल से कम हो जाए, इसका हमारा, इसका मतलब क्या होगा कि हमारा जो glomerulus filtration rate है ये क्या कर गया, डिक्रीज कर गया, ठीक है। <clears throat> देखना कह रहा है कि अगर हमारा glomerulus filtration rate क्या हो जाए, glomerulus filtration rate अगर डिक्रीज किया जाए तो हमारी, हमारी जो बॉडी होती है ना, ठीक है, जो हमारा excretory सिस्टम यानी जो हमारी किडनी है, इसके पास एबिलिटी होती है इसे फिर से नॉर्मल करने की। कह रहा होता क्या है कि ये जो हमारा अफरेंट आर्टियोल होता है, ठीक है, जो हमारा अफरेंट आर्टियोल है और ये हमारा क्या है, पीसीटी, हेनले लूप, उसके बाद हमारे क्या होगी, डीसीटी। तो ये जो अफरेंट आर्टियोल होती है, ऐसे समझो, ऐसे समझो कि ये हमारा क्या हो गया, बोमेन कैप्सूल हो गया, ये क्या बोमेन कैप्सूल हो गया, ये हमारी क्या हो गई यहाँ पे इस तरीके से होगा पीसीटी, उसके बाद ये हमारी क्या हेनले लूप है और ये हम, ये मेरी क्या है डीसीटी है, ठीक है। तो कह रहे हैं यहाँ पे जो ब्लड लेके आ रहा है उसे क्या कहते हैं, अफरेंट आर्टियोल। तो ये अफरेंट आर्टियोल जो पाइप आती है ना, वो एक्चुअल में ये डीसीटी से, डीसीटी से घूमते हुए आती है। तो अगर डीसीटी से घूमते हुए आ रही है तो इसका मतलब कि तुम्हारा अफरेंट आर्टियोल और डीसीटी कहीं ना कहीं पे क्या होती है, टच होती है, ठीक है। यानी तुम्हारी अफरेंट आर्टियोल और डीसीटी कहीं पे क्या होती है, टच होती हैं, और जहाँ पे टच होती है वहाँ की सेल क्या होती है, मॉडिफाइड हो जाती हैं, और उस मॉडिफाइड रीजन को कहा जाता है, उस मॉडिफाइड रीजन को क्या बोलते हैं, justa glomerular apparatus. क्या बोला जाता है, justa glomerular apparatus बोलते हैं, ठीक है।
तो अगर जैसे ही हमारा GFR यानी ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट डिक्रीज होगा तो ये जो justa glomerular apparatus है, ठीक है, justa glomerulus apparatus है, ये क्या हो जाएंगे तुम्हारे, एक्टिवेट हो जाएंगे। ये क्या होते हैं तुम्हारे, एक्टिवेट हो जाते हैं। और ये एक्टिवेट होंगे तो ये रिलीज़ करेंगे रेनिन। ये क्या करेंगे, रेनिन रिलीज करेंगे। और रेनिन क्या करेगा, फिर से हमारा ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट क्या करेगा, ये रेनिन क्या करता है, ग्लोमेरुलर ब्लड फ्लो को बढ़ा देगा। और जो ग्लोमेरुलस ब्लड फ्लो तुम्हारा क्या हो जाएगा, बढ़ेगा, तो तुम्हारा ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट भी क्या करेगा, इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है। ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट भी क्या करेगा, इंक्रीज कर जाएगा। ओके, अगर कह रहा है कि अगर हम देखें तो एक मिनट में हमारा ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट कितना है, 125 एम एल है। कितना है, 125 एम एल। तो एक दिन की बात करें तो एक दिन में जो हमारा ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट होगा वो हमारा कितना हो जाएगा, 180 लीटर। कितना हो जाएगा, 180 लीटर। यानी एक दिन में हम कितना फिल्ट्रेट तैयार करते हैं, 180 लीटर, ठीक है। लेकिन क्या हम 180 लीटर यूरिन निकालते हैं? अगर ऐसा होता तो पता चलता है कि सुबह से शाम तक हम कहाँ पे बैठे होते हैं, बाथरूम में ही बैठे होते हैं। लेकिन ऐसा होता नहीं है, ठीक है। हम पर डे यूरिन कितनी, अ, जो यूरिन निकालते हैं वो कितनी होती है, 1 से 1.5 लीटर, ठीक है। 1 टू 1.5 लीटर यूरिन हम क्या करते हैं, निकालते हैं। और हमारा डेली बन कितना रहा है, 180 लीटर बन रहा है। इसका मतलब कि 99% क्या होता है, 99%, 99% फिल्ट्रेट को क्या किया जाता है, रीएब्जॉर्ब कर लिया जाता है। 99% फिल्ट्रेट को क्या किया जाता है, रीएब्जॉर्ब कर लिया जाता है। और रीएब्जॉर्प्शन जो होता है ये नेफ्रॉन के अलग-अलग सेगमेंट्स होता है, ठीक है। ये क्या होगा, अलग-अलग सेगमेंट्स होगा, ठीक है। अब कह रहा है ये रीएब्जॉर्प्शन, ये रीएब्जॉर्प्शन जो है ये तुम्हारा एक्टिवली भी होगा, ठीक है, एक्टिवली, एक्टिवली भी होगा, और तुम्हारा ये कैसे होगा, पैसिवली भी होगा। यानी कुछ सब्सटेंस को एक्टिवली रीएब्जॉर्ब किया जाएगा और कुछ सब्सटेंस को पैसिवली रीएब्जॉर्ब किया जाता है नेफ्रॉन के अलग-अलग सेगमेंट से। मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन जो होता है वो हमारा कहाँ से होता है, पीसीटी से होता है। कहाँ से होता है, पीसीटी यानी प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल है। यहाँ से हमारा क्या होता है, सबसे ज़्यादा रीएब्जॉर्प्शन किया जाता है। अगर एक्टिवली रीएब्जॉर्प्शन की बात करें तो एक्टिवली रीएब्जॉर्प्शन किया जाता है, जो हमारा एक्टिवली रीएब्जॉर्प्शन होता है ये होता है ग्लूकोज, किसका होता है, ग्लूकोज का होगा, amino acid, amino acid, N A plus, E T C, ठीक है। इन चीज़ों का रीएब्जॉर्प्शन हमारा कैसा होता है, एक्टिवली होता है। अगर पैसिवली रीएब्जॉर्प्शन की बात करें तो पैसिवली रीएब्जॉर्प्शन होता है नाइट्रोजनस वेस्ट, ठीक है। जो हमारे नाइट्रोजनस वेस्ट होते हैं, कुछ नाइट्रोजनस वेस्ट को <clears throat> कुछ नाइट्रोजन वेस्ट को बॉडी के अंदर ही, यानी किडनी का जो, अ, जो हमारा किडनी का मेडुला वाला रीजन होता है ना, वहाँ पे, अ, रख लिया जाता है ऑस्मोलरिटी बैलेंस करने के लिए।
तो उसका जो रीएब्जॉर्प्शन होगा, यानी जो हमारे कुछ नाइट्रोजनस वेस्ट होते हैं उनका रीएब्जॉर्प्शन कैसे होगा, पैसिवली होगा, ठीक है। और नाइट्रोजनस वेस्ट के साथ नाइट्रोजनस वेस्ट, नाइट्रोजनस वेस्ट और इसके साथ साथ जो हमारा वाटर होता है, वाटर का भी रीएब्जॉर्प्शन कैसा होता है, पैसिवली होता है, ठीक है, उसका भी कैसा होता है, पैसिवली होता है। और मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन हमारा कहाँ पे होता है, पीसीटी, ठीक है, कहाँ से होता है, पीसीटी से। इसके बाद कह रहा है सिक्रीशन, कह रहा है अगर हम सिक्रीशन की बात करें, ठीक है, अगर हम सिक्रीशन की बात करें तो कह रहा है कि मेनली तीन चीज़ों को सिक्रीट किया जाता है, ठीक है। ये जो हमारा फिल्ट्रेट बना है, इस फिल्ट्रेट के अंदर, ठीक है, ये फिल्ट्रेट यहाँ से पास कर रहा होगा, तो इस फिल्ट्रेट के अंदर हम मेनली तीन चीज़ों को सिक्रीट करते हैं। एक होता है हमारा H प्लस, एक होता है K प्लस और एक होता है हमारा अमोनिया, ठीक है। H प्लस, K प्लस और अमोनिया को क्या किया जाता है, सिक्रीट किया जाता है, कहाँ पे, फिल्ट्रेट में। और ये सिक्रीट क्यों किया जाता है, ताकि आयनिक और एसिड बेस, अ, बैलेंस रहे बॉडी फ्लूइड का, ठीक है। जो हमारा बॉडी फ्लूइड है उसका आयनिक और एसिड बेस बैलेंस बनाए रखने के लिए हम क्या करते हैं कि नेफ्रॉन, नेफ्रॉन के अलग-अलग, अलग-अलग सेगमेंट से क्या करते हैं कि इस फिल्ट्रेट के अंदर H प्लस, K प्लस और अमोनिया को सिक्रीट करते हैं, ओके। और इस तरीके से हमारा यूरिन बन जाता है, ओके, बाय।